प्रथम पाठह यानिकी पहला पाठ सुभा शितानी यानिकी सुभ या सुन्दर मीठे बचन ठीकर शुभा से इतका मतल्ब जाता है सुन्दर या मीठे बचन ठीकर देखो शुन्दर या मीठे बचन ठीकर ये अपने होगा सुभा सक्का मतल्ब उसके बाद में देखते हैं इतकी प्रत्थिवी में प्रत्थिवी में प्रत्थिवी पर टीन प्रकार के रत्थन जो है वो मताए नहीं है, इस सुभा से कम हैं, ठीक है न दोस्तों? जल मंत्रम, यहाने कि जल थल और बायू, ठीक है न? जल अगनी और बायू, ठीक है न? मूडे पासार खंडेशु रत्न संध्या विधे यते यानि कि मूडे यानि मूर्ख लो मूर्ख करत क्या होता मूर्ख मूर्ख फिके ना तो मूर्ख लो पासार यानि कि पत्थर और खंडेशु रानि टुकडे करना यानि टुकडे करना यानि पत्थर के टुकडे करना रत्न संध्या विधे यते और रत्न यानि कि रत्न पर उनकी नाम लिखते है जो भूख लोग है वो पत्थरों के टुकड़ों पर उनके नाम लिखते हैं ठीक है यानि कि सत्य को धारण करना और प्रत्वी शत्य को धारण करता है वो रभी की रोशनी से जलते हैं उस प्रकार से उसमें जलता रहता है उसमें तपता रहता है जो इस प्रत्वी पर सत्य को धारण करता है वह रभी की रोशनी की तरह जलता रहता है जोस्तों इसके बादे झेलिए सत्य के बाहव है वो बायू की तरह फैलेता है सत्य का जो बहावे को करता है दोस्तों बायू की तरह फैलता है सर्व सत्य प्रतिष्ट कम और सत्य जो है अपना इस्थान अपनी प्रतिष्था अपने आप में रखती है ठीके ना दोस्तों इनका देख लिए कि पहले प्रतिव पर तीम मंत्र रत्र बताए गई है और प्रत्रों के नाम किस पर लिखते हैं पत्थरों के टुकुड़ों पर लिखते हैं ठीके ना दोस्तों इसके बाद प्रतिव पर सत्य को धारण करता है वह सत्य रभी की तरह रभी की तेजी की तरह प्रतिव पर तपता है और सत्य वागी बाईश्य और सत्य का जो है सत्य ज अब आगे देखते हैं देखें दाने तपशे शोरे चा बिज्ञाने बिनए नहीं बिश्मयो नहीं कर्तब्यो बहूरतना बशोधरा यह कि इसले दानसे तपश से और बिज्ञान से और नीती निपुनय से विश्मयो नहीं करता वह जो कर रहा है वह वह बहुत से रतन जो है वह हमारी भशंद्रा यानिकि धर्ति पर विद्धिवान है दोस्तों इसका थोड़ा सा ओर सुनुरी जीए कि दान तप और बल धारण की हुए हैं वो इस प्रत्रि पर रत्यों की तरह विध्वान थीक है न दोस्तों अब इसका आगे देखिए संदिरेव सहासीट संदि पुरूवीत संगितं सब्सक्राइब बिद्वार में त्रीच नसा दिकिंचदा चलव रेख थी न तो इसका देखिए दोस्तों जैसे सज्जन सहासित है नी साथ रहना सद्धिकुरवीत संगतम और हमेशा हमें सज्जनों की संगती करना चाहिए या सज्जनों के साथ रहना चाहिए देखें दोस्तों सद्धिकुरव को मतलता है सज्जन सज्जन ठीक है उसके बाद साथ रहता है साथ ठीक है उसके बाद में संगतम का मतलब संगतम है साथ में करना संगीत ठीक है सद्धिक का मतलब सज्जन साथ प्रवारा में प्रिचा और जो साथ प्रवार जो है यह जो मतलब सज्जन नहीं करें हुए असज्जन जो लोग है में प्रिचा ना साब्री कि उनसे क्या है विवाद नहीं करना चाहिए और उनसे नहीं मित्रका तभी करनी चाहिए करना हमेशा सर्जनों के साथ रहात हमेशा संगीत करना चाहिए और हमेशा हमेशा सर्जनों की उसको ग्रहन करना चाहिए करने वाले जो लोग है और जो असजन है ऐसे लोगों से हमें कभी भी मतलब मित्रता नहीं करने चाहिए और उनके साथ कभी भी नहीं बैठना चाहिए ठीक है दोस्तों इसके वाद देखते हैं हम देखिए धन धान्ये प्रयोगेशु विद्धया संग्रेशु चाहारे बेवहारे चाह युद्दलग्ज सुपी भवेत यानिकी धन धान्ये धन और धान्ये से विद्धया संग्रेशु धन और धान्ये से धन और धान्ये के प्रयोग से हमें विद्धया का संग्रेश करना चाहिए एकत्रित करना चाहिए और उसको अच्छी जए जो है वो हमें विद्धया का उप्योग करना चाहिए ठीक है ना यानि कि आहार में बेवार में और लोक में हमें क्या है मतलब बिद्रा को संग्रत करके रहना चाहिए और सुखी हमेशा हम क्या करते हैं सुखी रहते हैं दीके ने दोस्तों हम अपनी विज्ञा को संग्रेत करेंगे अपने बेभार में लाएंगे और जहाँ आवशक्ता है वहाँ पर उस विझ्ञा को देंगे तो क्या होगा हमेशा हम सुखी रहें ठीक है इसके वाद में दीकिन चमा वसी कृति लोके चमया कीन साथ्यते चमा वसी क्रती लोगे चमाया दीन साध्यते यानि कि चमा वसी यानि चमा सीर ये लोग जो है वो इस लोग में चमाया दीन साध्यते यानि कि चमा सीर लोगों की हमेशा सर्जनता होती है और सर्जन लोगों को हमें क्या करना चाहिए हमेशा चमा करना चाहिए और सर्जन होते हैं यह वह हमेशा क्या करते हैं चसुमा करते हैं याने क्यों कि शांथी करगए करस्थेखिक शांती की तलवा शांती खड़गे करते क्या होता है दोस्तों इसका आर्थ होता है शांती की तलवा खड़ग का आर्थ होता है तलवा करे यश्य के करिश्चती दुर्जना दुर्जन का आर्थ होता है बुरा या बुरे लो बुरे लोग या पापी लोग बुरे लोग या पापी लोग बुरे या पापी लोग ठीके ना गुफ्तो इसके बाद में इस तेरा जो मतलब यानिकी सांती की तरवार को लेकरके ओ जो दुर्जन लोग हैं उनको क्या मोलते हैं उनका नाश करना चाहिए उनका सज्ञाण करना चाहिए और जो स्थमासीन जो लोग हैं उनकी जो है जो सजन पुरुष हैं उनका जो है आचरन जो है वो अपने आपने उतारना चाहिए उनकी बातों को अपने बैभार में लाना चाहिए और दुर्जन लोगों को शांती की तलवार से अपने रास्ते से अटा करके और आगे बढ़त शाध्य जोगों और उसके बाद में जो आखाश अगनी वायू चल हैं उनके बारे में जनकरिकी के इसमें हमें क्या कैसा करना चाहिए किस तरह का बैबार करना चाहिए कैसे लोगों के साथ रहना चाहिए और हमें किस तरग से अपनी विद्या का संक्रहन करना चाहिए तो दोस्तों आज हमारा जोई पाड़ था उसको हमें हम सब को मिल करके अपने वेवार में उतारना है और सज्जनता और सत्य को आगे बढ़ाते हुए हमें अपने रक्षे की और बढ़ना है आज के लिए इतना ही धन्यवाद